हेलो पीपल, हाव आई यू और वेलकम अगें तो आर चैनल वीडिजाइन स्वागत एक और विक टुटोरियल में आपका इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप पैच को रिमूव कर सकते हैं अभी आप स्क्रीन पे देखिए इसका ये वाला जो पैच है हम इसको रिमूव करेंगे ठीक है फोटोशोप में बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं जिसमें आपको एक स्टेप फोलो करना है और बहुत सारी चीज़ों को आप अच्छे से यूज कर सकते हो ठीक है ये टूल बार है तूल बार से हम लोग एक टूल सेलेक्ट करेंगे पैच टूल ठीक है जे इसका शोटकट होता है आपने पैच टूल को सेलेक्ट किया कुछ नहीं करना बस आपको एक अपना माउस को लेके इसके बाहर एक इस तरीके का सेलेक्शन बना देना है जिसमें की हमारा पूरा पैच आ जाए सेलेक्शन बनाने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है और थोड़ा सा इस तरीके से ड्रेक्ट करना है या फिर आप उस साइड को भी ड्रेक कर सकते हो लाइक दिस ठीक है ठीक है इतना आपको करना है Ctrl D होता है D select करने के लिए Ctrl D दबा देंगे और हमारा जो patch है वो देखे गायब हो चुका है ये आप पहले की image देख लीजे और अभी हमारे काम करने के बाद आप ये देख लीजे patch जो है वो remove हो चुका है image से जस्ट आपने एक step follow किया कि आपने patch tool लिया तरीके से आपका patch remove हो जाएगा ठीक है लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि किस तरीके से आप sport healing का use करके जो sports है उनको गायब कर सकते हो अगर यहाँ पे आपको कोई sports दिखते हैं तो आप जस click करो और वो sport जो है वो इस तरीके से गायब हो जाएगे और परफेक्टली आप अपना जो जो patch है उसको गायब कर सकते हो like this so that's all for today और आप भी अगर एक quick learner और चोटी-छोटी वीडियो देखना पसंद करते हैं अपनी learning के लिए तो यह channel आपके लिए बहुत ही जादा helpful और informative होने वाला है हमारे channel पर मैं आपको short tutorials and big tutorials सारी चीज़े provide करवाऊंगा जो भी चीज़े necessary हैं मैं आपको सब चीज़े provide करवाऊंगा और अगर यह video आपको informative लगी हो तो इस video को भी like कर दीजे so मिलते हैं next video में thank you, bye, take care